Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं शेयर करूंगी पंद्रह से भी ज़्यादा हार्डी फ्लावरिंग प्लांट जिन पर पूरे साल फूल आते हैं और जिनकी कटिंग अभी इस समय आसानी से ग्रो हो जाएगी। तो वो कौन-कौन से पौधे हैं जिनकी कटिंग अभी आपको लगा लेनी चाहिए। Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं शेयर करूंगी पंद्रह से भी ज़्यादा हार्डी फ्लावरिंग प्लांट जिन पर पूरे साल फूल आते हैं और जिनकी कटिंग अभी इस समय आसानी से ग्रो हो जाएगी। तो वो कौन-कौन से पौधे हैं जिनकी कटिंग अभी आपको लगा लेनी चाहिए। इस लिस्ट में पहला प्लांट है axora का, जिसे रुक्मिणी का पौधा भी कहते हैं। इसकी कटिंग आप इन दिनों बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। यह परमानेंट फ्लावरिंग करने वाला बहुत ही हार्डी प्लांट है। garmiyo में और बरसात में इसमें बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। garmiyo में यह पूरे दिन की धूप बर्दाश्त करता है और भरपूर फूल देता है। इसके फूल कई कलर में गुच्छों में आते हैं जो बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। इसकी पेंसिल जितने आकार की कटिंग लगा दें बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाएगी। अगला पौधा है मधुमालती। इसे रंगून क्रीपर, झुमका बेल भी बोलते हैं। ये पौधा बहुत ही हार्डी पेरेनियल प्लांट है। पूरे साल इसमें फूल आते हैं। फूल बहुत ही खूबसूरत गुच्छों में आते हैं। इनके फूलों से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है। ये पौधा आसपास कहीं भी मिल जाए तो इसकी कटिंग ले आए। इसकी पेंसिल आकार की कटिंग आराम से चलती है। इसकी बेल को आप छत पर, रेलिंग पर भी चढ़ा सकते हैं और इसे गमलों में भी लगा सकते हैं और ज़मीन पर भी। तो अभी इसकी भी कटिंग लगा लें, आसानी से लग जाएगी। नेक्स्ट प्लांट है जो बहुत ही हार्डी प्लांट है और इसकी कटिंग भी आप अभी इजली लगा सकते हैं। ये है येलो बेल टिकोमा, इसे गोरी चोरी भी कहते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत गुच्छों में इसके फूल आते हैं। येलो, पिंक, ऑरेंज कई कलर में आता है। इसे ज़मीन पर या गमले में भी लगा सकते हैं। इसकी कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है, आप इसे ज़रूर लगाएं। अगला पौधा है रात रानी का, जिसे nightjasmine भी कहते हैं। इसके फूल रात में खिलते हैं और इनके फूलों से बहुत तेज़ खुशबू आती है जो चारों तरफ फैल जाती है। इसके फूल सफ़ेद कलर के गुच्छों में खिलते हैं जो बेहद खूबसूरत होते हैं। रात रानी की कटिंग भी इस सीज़न में बहुत ही आसानी से चलेगी। किसी पौधे के गमले के साइड में भी अगर आप इसकी कटिंग को लगा दें तो भी वो बहुत जल्दी ग्रो हो जाती है। अगला जो फ्लावरिंग प्लांट है वो है hibiscus यानी gudahal का। इसे चाइना रोज़, जावा कुसुम भी कहते हैं। इसे कटिंग से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। इसकी कटिंग बालू, मिट्टी, कोकोपीट या पानी में भी लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी हाइब्रिड वैरायटी में कई कलर आते हैं, सफ़ेद, पिंक, येलो आदि। और देसी वैरायटी लाल gudahal की होती है जो बहुत ही इजी टू ग्रो है। इसे ज़मीन पर लगाते हैं तो बड़े पेड़ का रूप ले लेता है और बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। हार्डी प्लांट है, पूरे साल ही फ्लावरिंग करता रहता है। तो इस पौधे को आप ज़रूर कटिंग से लगा लें। नेक्स्ट प्लांट है यूफोरबिया मिली।
ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इसके फूल कई कलर में आते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट है और garmiyo में बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। इसकी फ्लावरिंग पूरे साल ही होती रहती है। पेरेनियल प्लांट है। इसे बहुत ज़्यादा केयर करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। cutting से ये पौधा बहुत ही आसानी से grow हो जाता है। इसमें छोटे-छोटे कांटे होते हैं, तो जब भी इसकी कटिंग लगाएं तो बहुत ही सावधानी से काम करें। प्लांट है लहसुनिया बेल या garlicvineportulaca। इसके पौधे से लहसुन की महक आती है। कई कलर में इसके फूल आते हैं और बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। इसकी भी कटिंग आप इन दिनों आसानी से grow कर सकते हैं। नेक्स्ट पौधा है मैक्सिकन पिटूनिया। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। पूरे ही साल इसमें फ्लावरिंग होती है। बहुत ही तेज़ धूप में बिना किसी खास देखरेख के भी यह पौधा सर्वाइव करता है, फ्लावरिंग करता रहता है। इसके फूल गुलाबी और नीले रंगों में खिलते हैं। इसमें सीड पॉट भी बनते हैं जिनसे आप नए पौधे बना सकते हैं। मैक्सिकन पिटूनिया का पौधा भी cutting से बहुत ही आसानी से लग जाता है, तो इसे भी आप लगा लें।
नेक्स्ट प्लांट है लेंटाना का, जो बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और गर्मी में बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। एक्चुअली ये पौधा पूरे साल ही फ्लावरिंग करता है। इसके फूल कई कलर में गुच्छों में आते हैं और cutting से इस पौधे को बहुत ही आसानी से grow कर सकते हैं। इसमें सीड पॉट्स भी बनते हैं, तो आप इसे सीड से भी लगा सकते हैं, लेकिन cutting से बहुत ही जल्दी लग जाता है। ऊपर से तीन चार इंच की टिप्स की कटिंग ले लें और ऊपर की टिप्स से कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाती है। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है और बिना किसी खास केयर के पूरे साल आपके गार्डन में बना रहेगा और बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा, तो इसे ज़रूर cutting से अभी लगा लें।
अगला पौधा है चांदनी का। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है जो पूरे साल फ्लावर देता है। garmiyo में और बरसात में तो चांदनी का पौधा फूलों से भर जाता है। वैसे तो इसकी कटिंग साल में कभी भी लगा सकते हैं। इसके पौधे पब्लिक प्लेसेस पर, पार्कों में आसानी से मिल जाते हैं। वहाँ से इनकी कटिंग लाइए और लगा दीजिए, बहुत ही आसानी से लग जाती है। चांदनी भी कई वैरायटी में आती है, छोटे फूलों वाली मिनी चांदनी, बड़े फूलों वाली सिंगल पेटल में और डबल पेटल में। इसके सफ़ेद रंग के फूल बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। मैंने इसे cutting से ही लगाया है और अभी इसमें कलियां भी आने लगी हैं, तो चांदनी की कटिंग को आप इन दिनों लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है गुलाब का। यह सभी का पसंदीदा फूल है, इसे फूलों का राजा भी कहते हैं। गुलाब के पौधे बहुत से कलर वैरायटी में आते हैं। इसके फूल बहुत ही सुगंधित और खूबसूरत होते हैं। इसे मैंने cutting से लगाया है और अभी इसमें ढेरों कलियां आ चुकी हैं। गुलाब की देसी और हाइब्रिड वैरायटी देखने को मिलती हैं। दोनों ही वैरायटी के पौधे आप cutting से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है सदाबहार या विंका का। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है जो garmiyo में बहुत ज़्यादा फूल देता है। पेरेनियल प्लांट है, एक बार आप इसे लगा लें तो ये आपके गार्डन से कभी नहीं जाता, फूलों की कभी भी कमी नहीं होने देता है। इसमें सीड पॉट बनते हैं जो मैच्योर होकर खुद ही इधर उधर गार्डन में फैल जाते हैं और उनसे ढेरों पौधे तैयार हो जाते हैं।
इसकी देसी वैरायटी में फूल सफ़ेद और हल्के पर्पल कलर के आते हैं। इसकी हाइब्रिड वैरायटी आपको नर्सरी में आसानी से मिल जाएगी। हाइब्रिड वैरायटी के पौधे कई कलर में मिल जाते हैं। इन पौधों को आप बीज से या कटिंग दोनों तरीकों से लगा सकते हैं। नेक्स्ट पौधा है जो garmiyo में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, नौबजिया या इसे मॉसरोज भी कहते हैं और पर्सुलेन के प्लांट। इनकी छोटी से छोटी कटिंग भी बहुत ही ईजिली लग जाती है और बहुत तेज़ी से फैलती है। छोटी सी कटिंग से आप ढेरों पौधे तैयार कर सकते हैं और पॉट फूलों से भर जाता है। जितनी ज़्यादा धूप मिलती है उतना ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। कई रंगों में आते हैं, छोटे-छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं। तो यह बेस्ट ऑप्शन है। इन पौधों की कटिंग आप इस सीज़न में अवश्य लगा। नेक्स्ट बहुत ही हार्डी और garmiyo में बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करने वाला पौधा है bouganvillea का। बहुत ही कम देखरेख में चलने वाला पौधा है। इसे दो चार दिन तक पानी देना भूल भी जाएंगे तो भी भर भर के फ्लावरिंग करता रहता है। ज़मीन पे लगाते हैं तो पेड़ के आकार का हो जाता है और गमले में भी लगा सकते हैं। bouganvillea कई कलर और वैरायटी में आते हैं। इनके गुच्छों में फूल बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। bouganvillea की कटिंग पेंसिल के आकार की ले आएँ और उसे सिंपल बालू में लगा दें तो नया पौधा बना सकते हैं, फिर चाहे वो देसी वैरायटी का हो या फिर हाइब्रिड वैरायटी का। मैंने अपने इस पौधे को कटिंग से ही बनाया है और इसमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, तो आप इस पौधे को ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट प्लांट है कनेर यानी ओलियंडर का। इसे भी आप कटिंग से इजली ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट है। ये बेस्ट summer flowering plant है। इसमें फूल येलो, पिंक, रेड, सफ़ेद कई रंगों में गुच्छों में आते हैं जो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। पूरे साल फ्लावरिंग करने वाला पौधा है। कनेर के पौधे रोड साइड में पार्कों में अक्सर लगे मिलते हैं। यहाँ से आप इनकी कटिंग आसानी से ले आ सकते हैं। पाँच छः इंच की कटिंग लगा लें और अपने गार्डन को कनेर के सुंदर फूलों से सजा सकते हैं। पौधा है अपराजिता का, जिसे आप अभी कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे विष्णुकांता बटरफ्लाई पी भी कहते हैं क्योंकि इसके फूल मटर के फूलों की तरह दिखते हैं। ये नीले और सफ़ेद रंगों में आते हैं। इसमें सीड पॉट्स भी बनते हैं, तो इस पौधे को आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इसकी कटिंग लगाना बहुत ही आसान है। तो इन दिनों अपराजिता के भी कटिंग आप लगा सकते हैं। तो ये थे कुछ पौधे जिन्हें आप अभी कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं और वो पूरे साल फ्लावरिंग करेंगे। तो वीडियो अगर पसंद आया हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you friends watching the video. Bye, take care.